नमस्कार मैं हूँ जैनिश मस्य और आपका स्वागत है पब्रिकेशन यूज में अब वक्त है उत्राखन की बड़ी खबरों से आपको रुबरु कुरानिका पहली खबर की उबर्टों आपको बता दें बारिश की बेरुखी से नैनी जील समीत समीप वर्ती अन्य जीलों के गिर्ते जल्फतर से भले ही स्थती चिन्ता जनक बनी हुई है मगर सेहत के लिहास से जीलों की परिस्थती में लगातार सुधार हो रहा है इन जीलों में पंतनगर विश्विद्याले के मतस्य विभाग की ओर से के जा रहे कार्यों और अध्यनों में संतोज जनक आंकडे सामने आए हैं पूर्व में गिरती जल्ले गुडवत्ता की वज़ा से यू च्रॉफिक श्रेणी में रखी गई नैनी जील के साथ ही भीमताल, साथताल और नकुचिया ताल जील सुधार के बाद मैसो च्रॉफिक श्रेणी में आ गई है जिसे और बहतर करने और जील में जन्तु प्लवक और पादप प्लवक की मात्रा नियंतरित करने के लिए मचलियों की प्रजातियों में संतुलन स्थापित क्या जा रहा है जिसे गुडवत्ता में और सुधार आएगा वहीं अगली खबर के और बढ़तों आपको बता दे केदारनात यात्रा के पंजी करन के नाम पर फरजी पंजी करन दे कर 4,4,000 की ठगी का मामला रुद्र प्रयाग पुलिस ने पकड़ा है पुलिस ने यात्रियों के लिखित शिकायत पर 9 मुकदमे दर्ज के हैं रुद्र प्रयाग स्पी डॉक्टर विशाक शोक भदानी ने बताया कि केदारनात यात्रा में ये पहला केस है जब पंजी करन के लिए यात्रियों से इस तरह से ठगी की गई है प्रेस कॉन्फरेंस में उन्होंने बताया कि रिशिकेश बदरीनात राजमार्ग पर जवाड़ी बाइपास स्थित पुलिस चौकी पर वाहनों की चेकिंग की जा रही थी इस दोरान कुछ यात्रियों के पंजी करन को चेक किया तो पंजी करन और पंजी करन में अंकित तित्थी में काफी अंतर दिखा जाज करने के पात पता चला कि बाद की तिथी के पंजी करण में फिर बदल कर उसे मौजूदा तिथी में उपियोग में लाया गया है वहीं अगली खबर के और बढ़तों आपको बता दे में 50 मीटर के दाइरे में रील बनाने और वीडियो ग्राफी पर प्रतिबंध लगाया हुआ है बद्धुवार को पद्रीनाथ मंदर परीसर में मुबाइल से रील और वीडियो बनाते हुए पुलिस ने 15 यात्रियों को पकड़ा पुलिस ने सभी के मुबाइल जब्द कर लिए करीब 8 घंटे बाद सब का 500-500 रुपई का चालान कर मुबाइल लोटा दिये कोतवाल नवनीद भंडारी ने बताया मंदर परीसर में रील बनाने वालों में अंगाल आंध्रप्रदेश गुजरात मध्यप्रदेश और उत्तरप्रदेश के साथ ही अन्य छेत्रों के यात्री शामिल थे अगली खबर के और बड़तों आपको बता दें चारधा म्यात्रा की विवस्थागत चुनौतियों के बीच पूर मुख्य मंतरी त्रिवेंद्र सिंग रावत ने यात्रियों की सुरक्षा और सुविधा के लिए एक नियामक एजेंसी बनाने की वकालत की है चुनाव में पुलिस और प्रशासन के अफसरों की व्यस्तता के सवाल पर कहा ऐसा कहे कर प्रशासन अपनी नाकामी ना चुपाई प्रशासन के मुह से ऐसी बाद शोभा नहीं देती चुनाव 19 अप्रेल को संपन हो गए थे मेडिया से बादचीत में उन्होंने अपनी सरकार में देव स्थानम बोर्ड गठन की खूबी गिनाई और कहा सड़क हवाई और रेल कनेक्टिविटी में काफी सुधार के बाद हमारा अनुमान था कि 2025 तक राज में एक करोड से जादा यात्री आएंगे इस संभावना को ध्यान में रख कर ही हमने देव स्थानम बोर्ड बनाने का फैसला लिया था आज ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने उस समय देव स्थानम बोर्ड का विरोध किया और आज वो कह रहे हैं कि हम से गलती हो गई नहीं अगली खबर के और बड़तों आपको बता दे पिली कोटी जगदंबा विहार कॉलोनी में चाय बनाते समय अचानक सिलेंडर फड़ गया तेज धमाके के साथ फटे सिलेंडर से लगी आग ने तीन मंजिला मकान को अपनी चपेट में ले लिया बता दें कि घटना में एक महिला जुलस गई दो बच्चे और एक महिला सिलेंडर के अफशेश शरीर में लगने से घायल हो गए घरवालों ने इस थाने लोगों की मदद से एक घंटे में आग पर काबू पाया जुलसी महिला का इलाद चल रहा है जबकि तेन घायलों को छुट्टी दे दी गई है ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें पब्रिकेश्या नियूस धन्यवाद